कई लोगों की Gas दिमाग तक चढ़ जाती है, ऐसा क्यों होता है कि वो Gas यहाँ से लेके दिमाग तक चढ़ जाती है और फिर सर दर्द शुरू हो जाता है?
आपने तो ये बताया कि दिमाग पे चढ़ के सिर में दर्द हो जाता है। कई बार इसका असर इतना भयंकर होता है, अटैक दिल पर ये जब करती है तो ऐसा लगता है कि हार्ट अटैक की स्थिति बन गई।
हाँ।
आपने देखा होगा जो लोग ब्लैक टी पीते हैं उनको Gas और एसिडिटी की समस्या कम होती है। जो लोग दूध वाली चाय पीते हैं उनको एसिडिटी की समस्या ज़्यादा होती है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. The health show में आज हम बात करेंगे डॉक्टर दीपक कुमार जी से Gas के बारे में, gastric problem के बारे में, क्योंकि आज कल हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो इस तरह से बिगड़ गई है कि हमारा फिजिकल वर्क कम हो गया है, खान पान बिगड़ चुका है, जिस वजह से हमें कॉन्स्टिपेशन और Gas की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहने लगी है। लेकिन अक्सर लोग Gas की इस प्रॉब्लम को इग्नोर कर देते हैं और फिर बाद में जाके यही Gas की प्रॉब्लम उन्हें एक बड़ी बीमारी देकर चली जाती है, जिससे हम अपनी लाइफ में काफ़ी परेशान हो जाते हैं और हमारा ज़्यादातर समय और ज़्यादातर पैसा हॉस्पिटल में अपने treatment पर खर्च होने लगता है। सर, आपको मेरा प्रणाम।
प्रणाम भगवान।
सर, Gas की प्रॉब्लम बहुत लोगों को है और कई लोगों को तो पता ही नहीं होता है कि ये क्यों है। तो सबसे पहले मैं आप यही बताइए कि Gas की प्रॉब्लम होती क्यों है?
हिमांशु जी, मैंने कई बार कहा दुनिया का सबसे बड़ा कूड़ाघर हमारा पेट बन गया और सर्वे रोग मलाशरा, सब बीमारियों की जड़ पेट है।
जी। हाँ जी।
हमारा बहुत ज़्यादा अटरम सटरम खाना, खाने का मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा पुअर होना, खाना समय पर ना खाना, यदि वो खाना तो जंक फूड की फॉर्म में खाना, बहुत तला भुना खाना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक का सेवन करना, सबसे पहले हमारा पेट डिस्टर्ब होने लगता है। और कब्ज़ होगी, पूरा पेट हमारा प्रॉपर साफ नहीं होगा तो मल हमारे पेट में सड़ने लगेगा। सड़ने लगेगा तो धीरे धीरे आंतों का फंक्शन वीक पड़ने लगते हैं। उन आंतों पे जब फंक्शन वीक होता है तो लोड ज़्यादा पड़ता है, यह लोड पड़ता है फिर लीवर की ओर, फिर लीवर को ज़्यादा काम करना पड़ता है। धीरे धीरे हमारे लीवर के फंक्शन भी वीक होने लगते हैं, हमारा पाचन तंत्र वीक होने लगता है, जिसके कारण जो हमने खाया पिया उसका पाचन प्रॉपर नहीं हो पाता और हमारा मल पेट में ही रहने लगता है। तब ये समस्या आती है Gas की। जब पेट में मल सड़ेगा तो Gas बननी शुरू हो जाएगी। Gas यदि नीचे से पास हो रही है तो दिक्कत नहीं है, दिक्कत तब आती है जब पेट में फंसी रह जाए। और अक्सर कई बार इस बीमारी में इतना भयंकर दर्द होता है कि आदमी ये सोचने से मजबूर हो जाता है कि ये Gas का दर्द है या किसी और चीज़ का।
हम्म।
कई बार लोग Gas के चक्कर में अपेंडिक्स तक सोच लेते हैं और डायग्नोज भी ऐसा हो जाता है, तब भी बहुत ज़्यादा परेशानी का कारण ये Gas बनती है।
सर, कई लोगों की Gas दिमाग तक चढ़ जाती है, ऐसा क्यों होता है कि वो Gas यहाँ से लेके दिमाग तक चढ़ जाती है और फिर सर दर्द शुरू हो जाता है, ऐसा क्यों होता है?
दो तीन कारण हैं। एक, अक्सर एक बात मैंने कही है, हमको वेग नहीं रोकना चाहिए।
हम्म।
हमारे शरीर के जो अधारणीय वेग हैं, यानी कि यदि हमको पेशाब आ रहा है तो हमको अवश्य करना चाहिए। सोच इत्यादि की स्थिति बन रही है तो हमको सोच से निवृत्ति पानी चाहिए। तीसरा, भूख लग रही है तो हमको ज़रूर खाना चाहिए और प्यास लग रही है तो हमको पानी ज़रूर पीना चाहिए। कई बार हम अपने काम में इतने इन्वॉल्व हो जाते हैं, इन चारों वेग को रोकने लगते हैं। तो अब जो वायु है हमारे शरीर की, नीचे से पास ना होकर के ऊपर की ओर चढ़ने लगती है।
हम्म।
आपने तो ये बताया कि दिमाग पे चढ़ के सिर में दर्द हो जाता है। कई बार इसका असर इतना भयंकर होता है, अटैक दिल पर ये जब करती है तो ऐसा लगता है कि हार्ट अटैक की स्थिति बन गई, लेकिन वो हार्ट अटैक नहीं होता, लेकिन गैस के कारण ये दिक्कत हो जाती है।
हाँ। तो सर कैसा पता लगाए कि जो हमें दर्द हो रहा है हार्ट पे, वो हार्ट का नहीं बल्कि गैस का दर्द है?
सबसे पहले तो हमको पेट चेक करना चाहिए, ये सोचना चाहिए कि हम हमारा जो सोच क्रिया है वह प्रॉपर है या नहीं।
जी।
यदि किसी का पेट प्रॉपर साफ नहीं होता तो गैस बननी निश्चित रूप से लाजमी है। और अक्सर एक बात मैं कहता हूँ कि हमको खाने को तो पीना चाहिए और पानी को खाना चाहिए। हम इतना चबाना चाहिए, जो भोजन के ग्रास को चाबे चालीस बार, तो चालीस बार तो हम चाबते नहीं, इतना समय नहीं होता, लेकिन हमको इतना चबाना चाहिए कि वह हमारी लार के साथ मिलकर बिल्कुल पेस्ट की तरह बन जाए, तब हमारी आंतों पे लोड कम पड़ता है। दूसरा, पानी हमको घूट घूट करके ही पीना चाहिए। बहुत से लोग आपने देखा होगा बहुत तेज़ी से गटागट पानी पी लेते हैं, जो कि बहुत गलत है। हमारे मुंह की लार एल्कलाइन है, पेट में एसिड है। यदि हम घूट घूट करके पिएंगे तो एल्कलाइन जो हमारा पानी लार के साथ बन करके नीचे जाएगा, पेट में एसिड के साथ मिलकर न्यूट्रलाइज हो जाता है। और यदि हम गटागट पिएंगे तो एसिडिटी की और गैस की स्थिति बनती ही बनती है।
मतलब कॉन्स्टिपेशन भी गैस का कारण बनता है।
मुख्य कारण है,
अच्छा, मतलब कॉन्स्टिपेशन मुख्य कारण है गैस का।
मुख्य कारण है
मतलब जिसे गैस हो रही है तो समझ लीजिए उसका पेट खराब है ही है।
ये।
सर लोगों में ना चाय पीने का बड़े शौकीन है, और ख़ास करके हम भारतीय, ज़्यादातर लोगों की तो सुबह की शुरुआत ही चाय से होती है। एक गैस के लिए चाय कितना नुकसान दे सकती है?
चाय तंबाकू डालडा जो नर करे प्रयोग, उस नर को छूते हैं भांति भांति के रोग। खाली पेट हमको कभी चाय नहीं पीनी चाहिए, बहुत नुकसान देती है। और खाली चाय हमको सेवन नहीं करनी चाहिए। यदि हमको चाय लेनी है तो चाय के साथ हमको एक या दो बिस्कुट ज़रूर लेने चाहिए। और चाय के लिए कहा भी है कि यदि हम इसके साथ नमक का सेवन करें तो हमारे शरीर में स्किन डिजीज़ पैदा होती है।
चाय के साथ नमक?
जी, इसलिए चाय के साथ बहुत से लोग नमकीन लेते हैं, जो कि बहुत गलत है। हमको नमकीन और दूध से बनी हुई चीज़, इसका विरोधाभास है, इनसे बचना चाहिए।
दूसरा, जिन लोगों में गरिष्ठ भोजन करने की बहुत ज़्यादा टेंडेंसी हो, यानी कि जंक फूड लें या तला हुआ बहुत ज़्यादा खाते हों, बहुत ज़्यादा पराठे खाते हों, बहुत ज़्यादा पूरी पकवान खाते हों, अक्सर उनको यह समस्या तेज़ी से क्लिक करती है। और क्लिक तभी करेगी जब हमारी फिजिकल एक्टिविटीज़ ना हो, उसको जो हमने खाया है उसको पचाने की क्षमता हमारी कम हो, तब गैस बनती ही बनती है, क्योंकि उस खाने का प्रॉपर डाइजेशन नहीं हो पाता।
सर, अगर कोई इंसान चाय पी रहा है और उसमें दूध नहीं डाल रहा है, केवल ब्लैक टी पी रहा है, तो क्या वो भी नुकसान देगी?
आपने देखा होगा जो लोग ब्लैक टी पीते हैं उनको गैस और एसिडिटी की समस्या कम होती है। जो लोग दूध वाली चाय पीते हैं उनको एसिडिटी की समस्या ज़्यादा होती है। यदि ब्लैक टी में आप थोड़ा सा नींबू डाल के लें तो आपके शरीर में बहुत लाभ, स्फूर्ति भी मिलेगी और आपको लाभ भी मिलेगा और पाचन तंत्र आपका स्ट्रांग होगा।
तो इसमें क्या समझा जाए कि लोगों को जो गैस की प्रॉब्लम हो रही है चाय पीने से, वो चाय में पड़े दूध के कारण है क्या?
सबसे पहले हमको ये देखना चाहिए कि हमको गैस क्यों बन रही है।
हम्म।
मैंने अभी कहा कि पेट जिन लोगों का प्रॉपर साफ नहीं होता, आपने देखा होगा मजदूर आदमी है जो बहुत मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, उनको पराठे आठ आठ खा लें उनको कोई दिक्कत नहीं होती।
हाँ।
दिक्कत किसकी होगी? जिसको फिजिकल एक्टिविटीज़ बहुत कम हो। तो हमको पचाने की क्षमता अपने अंदर डेवलप करनी चाहिए।
हम्म।
पकाने की क्षमता, पचाने की, सॉरी, पचाने की क्षमता जब डेवलप होगी जब हमारी फिजिकल एक्टिविटीज़ बहुत अच्छी होंगी। घूमना आप किसी का राह ही नहीं, आपने देखा होगा रात को आठ नौ बजे कोई सोता ही नहीं है, रात को बारह बारह एक एक दो दो बजे सोते हैं।
हाँ।
सूर्योदय से पहले कोई उठता ही नहीं है, सुबह नौ दस से पहले कोई अपना बिस्तर ही नहीं छोड़ता, और जब वो उठता है तो सबसे पहले चाय पीता है अपना शरीर में ताजगी लाने के लिए।
हम्म।
वह ताजगी तो आती नहीं, शरीर धीरे धीरे डाउन होने लगता है।
मतलब एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है अगर आपको किसी भी बीमारी से पीछा छुड़वाना है तो।
हिमांशु जी, यदि आपको किसी बर्तन में दही जमानी है तो आपको बर्तन साफ अवश्य करना पड़ेगा।
हाँ।
यदि बर्तन साफ नहीं है तो आप ये देखो कि आपकी मेहनत सारी बेकार होगी।
जी।
तो हमको निरोग रहने के लिए जो आप व्यक्ति अपने शरीर को जितना कष्ट दे, जितना मेहनत करे, जितना घूमे, एक्सरसाइज करे, आपने देखा होगा उतना ही दीर्घायु होता है और उतना ही वो स्वस्थ रहता है।
सर, कई लोगों का यह भी कहना है कि दूध पीने की वजह से भी, केवल दूध पीने की वजह से भी उन्हें गैस बनती है।
बहुत से लोगों को दूध के कारण दिक्कत होती है लैक्टोजन से, और सही बात तो ये है कि अब अच्छा दूध उपलब्ध नहीं है।
हाँ।
यदि गाय का आप ताज़ा देसी गाय का दूध पी लो और एक बार आप उस दूध का सेवन करो तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अब गाय भी लोगों के पास देसी रही नहीं, विदेशी नस्ल की जो गाय हैं उनसे इस प्रकार की दिक्कत तेज़ी से बढ़ी।
लेकिन अगर फिर भी लोग, जो लोग सेवन करते हैं, अगर वो रेगुलर एक्सरसाइज करेंगे तो गैस की प्रॉब्लम से छुटकारा उनको मिल सकता है।
मिल सकता है। लेकिन कुछ चीज़ें हमको खाने में जो वात शामक हैं उनमें से एक है लहसुन, दूसरा है हींग और तीसरा है प्याज।
हाँ।
जो लोग इन चीज़ों में से कुछ भी सेवन करते हो उस चीज़ की मात्रा बढ़ा लें। बहुत से लोग लहसुन नहीं खाते, हींग का सेवन कर लें। बहुत से लोग प्याज नहीं खाते, हींग निर्दोष है, हींग का सेवन बढ़ा लें, तो उनको निश्चित रूप से लाभ, गैस की समस्या से निजात मिलेगी, लाभ मिलेगा। दूसरा, हींग आज के समय में मार्केट में बहुत अच्छा उपलब्ध नहीं है।
हाँ।
लोग देखते हैं रेट के ऊपर। इस समय अच्छा हींग 25 से तीस हज़ार और पैंतीस हज़ार तक का है। इसी हींग में लोग मिलावट करके इसको सस्ता करके बेचते हैं। लोग टैली करते हैं रेट को, और जब जितना हल्का हींग होगा उतना ही हमारे शरीर में काम नहीं करेगा।
हम्म।
अच्छा हींग पाचन एकदम से करता है। जैसे कि हींग से बना हुआ जलजीरा है, बहुत से लोग सेवन करते हैं। यदि हम जलजीरे का सेवन करें ऐसे समय में ख़ास तौर से अब, या कांजी का प्रयोग करें तो हमको बहुत लाभ पाचन तंत्र में मिलता है, गैस की समस्या से निजात मिलती है। और जिन लोगों को बहुत ज़्यादा गैस बनती हो, पेट में बहुत ज़्यादा अफारा आ रहा हो, एक चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा हींग और थोड़ा काला नमक मिला के ले लें, उनको निश्चित रूप से गैस से निजात मिलती है, बिल्कुल मिलती है।
तुरंत मिल जाएगी।
और एक प्रयोग बताता हूँ, किसी को बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो रहा हो, गैस की समस्या से परेशान हो रहा हो, जैसे आपने कहा था गैस सिर में चढ़ रही हो या पेट में फंसी रही हो, तो आप आधा गिलास पानी ले लें, उसमें आधा नींबू निचोड़ लें और एक चम्मच खाने का सोडा मिलाकर तुरंत पी लें। विद इन टू मिनट उसको निश्चित रूप से लाभ मिलता है,
और जिसको लंबे समय से गैस की प्रॉब्लम है, क्या वो अल्सर में बदल सकती है?
बिल्कुल बदल सकती है।
और अल्सर कितना घातक हो सकता है?
अल्सर, अल्सर यानी कि आंत के अंदर या हमारे कहीं भी पाचन तंत्र में जख्म बनाना, और जब जख्म बनता है तो उसके बाद कई बार उसमें से खून रिसना शुरू हो जाता है। तो यह प्रॉपर जब तक हम उसका इलाज नहीं करेंगे, बहुत से लोग एंटासिड बहुत सेवन करते हैं गैस से बचने के लिए, बहुत से लोग पेन किलर्स बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं, उनको इस प्रकार की समस्या तेज़ी से क्लिक करती है।
हाँ। धन्यवाद सर आपका कि आपने हमें बताया कि गैस जैसी प्रॉब्लम जो ज़्यादातर लोगों को रहती ही है, उससे कैसे निजात पाई जा सकती है घर बैठे बैठे। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने जाना होगा कि जो गैस की प्रॉब्लम है, जब वो सर पे चढ़ती है तो क्या रीज़न होता है, और जब हमारे हार्ट पे पेन फील होता है तो कैसे पता लगाएं कि वो गैस की प्रॉब्लम है या हार्ट की प्रॉब्लम है।
सर के बताए हुए नुस्खों को आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करके देखिएगा, आपको आयुर्वेद के इन नुस्खों से राहत जरूर मिलेगा। और अगर आप सर से कंसल्ट करना चाहते हैं तो सर का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में हमने दिया है। इनका जो आयुर्वेदिक सेंटर है, आयुर्वेदिक फार्मेसी है, वो हरिद्वार में है और ऋषिकेश में भी। अगर आप कंसल्ट करना चाहते हैं तो इनको कॉल करके कर सकते हैं। आपके दिमाग में जो भी क्वेश्चन है आपकी लाइफ से जुड़े, health से जुड़े हुए, आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे उसके आंसर्स आपको देने की। Health Show में आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। जल्द मिलते हैं एक और अन्य जानकारी के साथ एक अन्य वीडियो में आपको इलनेस से वेलनेस की तरफ ले जाने के लिए। धन्यवाद। धन्यवाद सर।
प्रणाम भगवान।